राजस्थान अपनी खूबसूरती के साथ साथ कुछ भूतिया जगहों की वजह से भी बेहद लोकप्रिय है। इन भूतिया जगहों से जुड़े कई किस्से और कहानियां हैं, जिनके बारे में आपको भी जरूर जानना चाहिए। राजस्थान में जैसे खूबसूरत जगहों की कमी नहीं है, उसी तरह से यहां भूतिया जगहों की भी कमी नहीं है। ये जगह कई डरावने किस्से और भूतों की कहानियों को समेटे हुए है। आज हम आपको राजस्थान की सबसे डरावनी और भूतिया जगहों के बारे में बताने वाले हैं, जहां जाने पर पर्यटकों की रूह कांप उठती है और रात को तो आप यहां जाने के बारे में बिल्कुल भी मत सोचिएगा। नंबर एक, राजस्थान का भानगढ़ का किला। राजस्थान की सबसे डरावनी जगहों में से एक भानगढ़ का किला किसी परिचय का मोहताज नहीं है। भानगढ़ किले को राजस्थान में सबसे प्रेतवाधित स्थानों में गिना जाता है। भानगढ़ किला एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है, जहां जाने के बाद आपको यहां की वीरान और सुनसान जगह को देखकर ही रूह कांप उठेगी। भले ही यह राजस्थान के प्रेतवाधित स्थानों की सूची में सबसे आखिर में आता हो, लेकिन जब भी लोग किसी जगह की भूत की कहानी के बारे में बात करते हैं तो यह निश्चित रूप से शीर्ष पर ही आता है। इस किले के बारे में कहा जाता है कि रात में इस किले पर भूतों का साया रहता है। किले में चिल्लाने, रोने की आवाजें, चूधियों के खनकने की आवाज और कई तरह की परछाइयां भी दिखाई देती हैं। नंबर दो, राजस्थान का कुलधरा गांव। राजस्थान का सबसे डरावना गांव कुलधरा राजस्थान की एक ऐसी जगह है जो करीब 170 सालों से वीरान पड़ी हुई है। इस जगह में कोई इंसान अकेले जाने से डरता है। ऐसा कहा जाता है कि यहां के लोगों ने एक दुष्ट दीवान से अपनी बेटियों को बचाने के लिए इसको खाली कर दिया था। तब से अब तक ये जगह वीरान पड़ी हुई है। दिल्ली की परनोमल एजेंसी द्वारा कुलधरा गांव में डिटेक्टरों और भूत बॉक्स में यहां के मरे हुए लोगों की आवाज रिकॉर्ड की गई है और उन्होंने अपना नाम भी बताया है। नंबर तीन, राजस्थान का नाहरगढ़ किला। नाहरगढ़ किला राजस्थान की राजधानी जयपुर के पास अरावली पहाड़ियों के किनारे स्थित है। ये पीले रंग का जयपुर में बेहद आकर्षक लगता है, लेकिन इस किले को राजस्थान की भूतिया जगहों में लिया जाता है। इस किले को सवाई राजा मानसिंह ने बनवाया था। इस किले को उन्होंने अपनी बेटियों के लिए बनवाया था, लेकिन उनकी मृत्यु होने के बाद ही ये किला भूतिया कहा जाने लगा। ऐसा कहा जाता है कि इस किले में राजा का भूत है, तभी से यहां इस तरह की भूतिया घटनाएं देखी जाती हैं। नंबर पांच, राजस्थान का अजमेर उदयपुर हाईवे। अजमेर उदयपुर हाईवे को खून का रास्ता भी कहते हैं। इस रास्ते से गुजरने वाले लोगों ने यहां कई भूतिया गतिविधियों का अनुभव किया है। कई लोगों का कहना है कि इस रास्ते एक औरत दिखाई देती है जो दुल्हन का लाल जोड़ा पहने होती है।
जब बाल विवाह प्रचलित था तब एक पांच साल की एक लड़की की शादी तीन साल के लड़के से होनी थी, लेकिन मां इस रिश्ते से खुश नहीं थी और वो मदद मांगने के लिए हाईवे की ओर चली गई। लेकिन तेज रफ्तार गाड़ी ने मां और बेटी दोनों को टक्कर मार दी और उन दोनों की वहीं मौत हो गई थी। तब से उनकी आत्मा यहां भटक रही है। तो ये थे राजस्थान के पांच भूतिया स्थान। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।